Hello everyone, welcome back to the Rana Academy. तो लास्ट लेक्चर के अंदर हमने साउंड चैप्टर का जो पार्ट ए है उसकी थ्योरी, उसके क्वेश्चंस और उसके न्यूमेरिकल्स हमने डिस्कस कर लिए थे। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो कोई बात नहीं, ऊपर एक आई बटन मिलेगा, वहां पर क्लिक कर देना और उसके रिलेटेड जो वीडियो है वो आपको मिल जाएगी। आज के लेक्चर के अंदर हम पार्ट बी को स्टार्ट करने वाले हैं। तो सबसे पहला टॉपिक जो आज हमने डिस्कस करना है उसका नाम है Natural Vibrations। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। तो Natural Vibration क्या होती है उसको समझने से पहले हम उसकी डेफिनेशन को एक बार रीड कर लेते हैं। डेफिनेशन कहता है द पीरियोडिक वाइब्रेशंस। अब पीरियोडिक वाइब्रेशंस का मतलब होता है वो वाइब्रेशंस जो आपकी रिपीट होती है एक फिक्स टाइम पीरियड के बाद। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। जैसे मान लीजिए कि मान लीजिए कि मेरे पास एक पेंडुलम है, ठीक है, आप उसको एक एक्सट्रीम पोजीशन पे लेके जाते हो, मान लेते हैं एट पॉइंट ए, और यहां से आप अपने बॉब को रिलीज करते हो, तो वो क्या करेगा, वो पहले आपके दूसरे एंड पे जाएगा और फिर वो वापस आएगा। अब जितना टाइम लग रहा है उसको वापस अपनी उसी पोजीशन पे आने के लिए वो होता है उसका टाइम पीरियड, ठीक है। मान लेते हैं कि इसका टाइम पीरियड है हमारे पास मान लो टू सेकेंड्स, ठीक है। अब जब वो नेक्स्ट वाइब्रेशन लेगा तो मतलब जब वो ए से जाके दोबारा जब ए पे आएगा तो वो भी आपका टू सेकेंड्स में ही होना चाहिए। जो थर्ड वाइब्रेशन लेगा वो भी टू सेकेंड्स में ही होना चाहिए। तो अगर ऐसा हो रहा है तो इसको कहा जाता है पीरियोडिक वाइब्रेशन। फिर वो कहता of a body of constant amplitude. Constant amplitude का मतलब होता है maximum displacement of a particle about its mean position. जैसे मान लो इनिशियली बॉब ओ पे था, फिर वो ए पे गया, तो ये इसका मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है, ठीक है। अगर नेक्स्ट वाइब्रेशन में भी बॉब दोबारा ए पॉइंट तक पहुंच जाता है तो इसका मतलब है कि ये कांस्टेंट एम्पलीट्यूड है। मतलब पहले ए से गया दूसरे एक्सट्रीम में, वापस ए पे आया, जब नेक्स्ट वाइब्रेशन होगी दोबारा वो ए पे ही पहुंचना चाहिए, उससे पहले नहीं, ए तक पहुंचना चाहिए, उसके नेक्स्ट में भी ए तक ही पहुंचना चाहिए। तो उस पर्टिकुलर कंडीशन में हम कहते हैं कि ये इसका कांस्टेंट एम्पलीट्यूड है, ठीक है। फिर वो कहता है in the absence of any external force. अब मेरे बात ना प्लीज समझने की कोशिश करना, जब ये लाइन हम बोलते हैं ना in the absence of any external force, तो आप प्लीज समझ जाइए कि जो Natural Vibration है वो एक आइडियल केस को रिप्रेजेंट करता है। आप बताइए क्या हम कोई ऐसा रीजन, परफेक्टली वैक्यूम वाला रीजन तो क्रिएट करना हमारे लिए थोड़ा मुश्किल है ना।
तो कहने का मतलब है कि कोई भी बॉडी जब आपकी वाइब्रेट करती है तो उसका जो एम्पलीट्यूड है वो आपका धीरे-धीरे डिक्रीज होता है, क्योंकि जिस मीडियम के अंदर आप इसको वाइब्रेट करते हो वो जो मीडियम है उस पर्टिकुलर बॉडी के मोशन को वो रेजिस्ट करता है, जिसकी वजह से उस बॉडी की जो एनर्जी है या उसका जो एम्पलीट्यूड है वो धीरे-धीरे डिक्रीज होना शुरू हो जाता है। ऐसी वाइब्रेशंस को हम डैम्प्ड वाइब्रेशंस कहते हैं, जो मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में अच्छे से समझाऊँगा। आज हम बात कर रहे हैं आइडल कंडीशन की, मतलब कोई एक्सटर्नल फोर्स एक्ट नहीं कर रही, कोई रेजिस्टेंस इस पे फोर्स एक्ट नहीं कर रही, तो उस कंडीशन में एक ऐसी पीरियोडिक वाइब्रेशन जिसका एम्पलीट्यूड कभी भी डिक्रीज ना हो उसको कहा जाता है फ्री और Natural Vibration. ठीक हो गया। अब the time period of a freely vibrating body, मतलब जितना टाइम वो लेता है एक वाइब्रेशन कंप्लीट करने के लिए उसको टाइम पीरियड कहा जाता है, अ, of a freely vibrating body का। और उसका नाम भी हमने रखा, जैसे कि नेचुरल पीरियड या फ्री पीरियड, उसी को ही बोला जाता है। और जिस फ्रीक्वेंसी से वो वाइब्रेट करता है उसको कहा जाता है आपका नेचुरल फ्रीक्वेंसी। I hope आपको ये जो, जो स्टार्टिंग है ये समझ में आ गया होगा कि बेसिकली Natural Vibrations होता क्या है आपका। आगे देखिए, अब ना बहुत इंपॉर्टेंट है ये तीन आपके पॉइंट्स टू अंडरस्टैंड कि Natural Vibration क्या है। पहला पॉइंट तो आपका ये है कि देखो the period of vibration depend करता है shape and the size of the body. Period of vibration मतलब कितना टाइम लेगा वो एक वाइब्रेशन को कंप्लीट करने के लिए, उसको पीरियड ऑफ वाइब्रेशन कहा जाता है। वो सचमुच में एक्चुअली डिपेंड करता है शेप एंड साइज के ऊपर। देखिए मैंने आपके सामने यहाँ पे ट्यूनिंग फोर्क रखे हैं, हर एक की जो लेंथ है देख लो डिफरेंट है। हर एक की लेंथ डिफरेंट होने की वजह से ये जितने भी ट्यूनिंग फोर्क्स आप देख रहे हो उन सब की फ्रीक्वेंसी भी क्या है, डिफरेंट है। फ्रीक्वेंसी डिफरेंट का मतलब होता है कि हर एक का जो पीरियड ऑफ वाइब्रेशन है वो क्या है, डिफरेंट है। सो ये बात अच्छे से समझ लीजिए कि शेप एंड साइज अगर किसी बॉडी का डिफरेंट होगा तो उसकी जो पीरियड ऑफ वाइब्रेशन है वो आपकी डिफरेंट होगी। दूसरी बात मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि फ्री वाइब्रेशंस के अंदर जो एम्पलीट्यूड है वो हमेशा कांस्टेंट रहता है, और ये इसके बारे में नेक्स्ट थर्ड पॉइंट में बताया भी गया है। कहते हैं कि ये फ्री वाइब्रेशन सिर्फ आपकी वैक्यूम में ही पॉसिबल है। ऐसा इसलिए क्योंकि presence of medium around the body offer some resistance, जो मैंने आपको बताया था, जिसकी वजह से जो एम्पलीट्यूड है वाइब्रेशन की वो कांस्टेंट नहीं रह पाती और लगातार डिक्रीज होनी शुरू हो जाती है। तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा कि Natural Vibrations क्या होता है। ठीक है, अब हम स्टडी करेंगे एग्जांपल्स ऑफ फ्री और Natural Vibrations. देखिए सबसे पहला एग्जांपल है आपका सिंपल पेंडुलम का। सिंपल पेंडुलम को तो आप अच्छी तरह जानते हो, एक थ्रेड होता है, उसके साथ एक मास है, वो टाई किया होता है एंड ऐसे टू एंड फ्रो मोशन करता है अबाउट इट्स मीन पोजीशन। तो जैसे मैंने आपको पहले भी कहा था, कि मेरे पास एक पेंडुलम है, वो अपने एक एक्सट्रीम पोजीशन पे जाता है, फिर वापस इस एक्सट्रीम पोजीशन पे आके दोबारा जब अपनी मीन पोजीशन पे आता है, जितना टाइम लगेगा उसको हम कहते हैं द टाइम पीरियड। ठीक हो गया। एंड uh, जो उसकी फ्रीक्वेंसी होगी that will be its natural frequency. तो किसी भी सिंपल पेंडुलम के केस में टाइम पीरियड फाइंड करने का जो फॉर्मूला है वो होता है आपका two pi under root L upon G. ये फॉर्मूला है टाइम पीरियड फाइंड करने का। इसका मतलब फ्रीक्वेंसी अगर मुझे फाइंड करनी है वो होता है वन अपॉन टाइम पीरियड, जिसका मतलब हो गया one by two pi under root G by L. तो कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब ये है कि किसी भी पेंडुलम का जो टाइम पीरियड है वो एक्चुअली में लेंथ ऑफ द पेंडुलम पर डिपेंड करता है। फ्रीक्वेंसी की बात करूं तो it is inversely proportional to length, मतलब जिसकी लेंथ क्या होगी आपकी कम होगी उसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगी। मतलब फ्रीक्वेंसी ज्यादा होने का मतलब ज्यादा नंबर ऑफ वाइब्रेशन प्रोड्यूस करेगा, मतलब ज्यादा ऑसिलेट करेगा अबाउट इट्स मीन पोजीशन। अगर लेंथ ज्यादा होगी फ्रीक्वेंसी कम, फ्रीक्वेंसी कम का मतलब है कम नंबर ऑफ वेव्स वो प्रोड्यूस करेगा एक सेकंड के अंदर। तो ये बात आप प्लीज समझ लीजिए कि आपकी जो फ्रीक्वेंसी है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू लेंथ होती है। अब इस चीज को दिखाने के लिए ना मैंने ना एक वीडियो यहाँ पे आपको दिखानी है एज एन एग्जांपल, और इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर आप देखेंगे कि आपके पास यहाँ पर डिफरेंट आपके पेंडुलम्स है, डिफरेंट लेंथ ऑफ पेंडुलम्स है। जो बॉब हमने अटैच किया है वो बिल्कुल सेम मास का हमने अटैच किया हुआ है और सभी को हमने सेम हाइट से डिस्प्ले करना है। देखिए मैंने उसको सेम हाइट से क्या किया, मतलब सेम हाइट नहीं बोलूंगा वो गलत हो जाएगा, मैं कहूंगा कि उसको मीन पोजीशन से सेम डिस्प्लेस किया गया है। ये आई थिंक बेटर वर्ड है इसके लिए, ठीक है। उसके बाद हमने सबको क्या किया, रिलीज कर दिया। जैसे उसको रिलीज करेंगे, देखिए आप खुद देख सकते हो, आप खुद देख सकते हो, ये जो जिसका लेंथ आपका ज्यादा है ये आराम से वाइब्रेट कर रहा है, और जिसका लेंथ कम है वो तेजी से वाइब्रेट कर रहा है। आप देखो आराम से, आप देखो, आपको खुद ही ऑब्जर्व होगा। इसी वजह से आपको अलग-अलग पैटर्न ऐसे दिखाई देते हैं। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा कि आपका जो फ्रीक्वेंसी है टाइम पीरियड का या सिंपल पेंडुलम का, बेसिकली वो no time period, simple pendulum जो आपका है वो एक्चुअली लेंथ पे डिपेंड करता है, और हाँ of course acceleration due to gravity पे भी डिपेंड करता है। अगर आप uh, मान लीजिए आप अर्थ की जगह पे मान लीजिए मून में चले जाते हो तो जी की वैल्यू डिक्रीज हो जाएगी। जी की वैल्यू अगर डिक्रीज हो जाती है तो फ्रीक्वेंसी डिक्रीज हो जाएगी। फ्रीक्वेंसी डिक्रीज होने का मतलब है कि कम नंबर ऑफ वाइब्रेशन प्रोड्यूस होंगे एक सेकंड के अंदर। जो इसकी सेकंड एग्जांपल है उसमें यह कहा गया है कि मान लीजिए आपके पास एक स्प्रिंग है और स्प्रिंग के साथ एक लोड जो है वो अटैच किया हुआ है आपका, उस लोड को पकड़ के हल्का सा हमने नीचे की तरफ स्ट्रेच किया और छोड़ दिया, तो वो इसी तरीके से ऊपर नीचे ऊपर नीचे इस तरह से वाइब्रेट होना शुरू हो जाएगा। अगर मुझे इसकी फ्रीक्वेंसी पता करनी है तो सबसे बेस्ट तरीका होता है आप पहले इसका टाइम पीरियड चेक कर लो कि भाई कितना टाइम पीरियड लगता है इसको एक वाइब्रेशन कंप्लीट करने में, वो उसका आप रेसिप्रोकल ले लो, वही उसकी फ्रीक्वेंसी हो जाती है। एक्सपेरिमेंटली ये बात हमें समझ में आई कि इस पर्टिकुलर कंडीशन की जो फ्रीक्वेंसी होती है वो एक्चुअली में अंडर रूट के बाय एम से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, one by two pi under root K by M से हम उसको कैलकुलेट कर सकते हैं। इसमें के क्या है? के जो है उसको बोलते हैं, कई लोग इसको हार्डनेस बोलते हैं, कई लोग स्टिफनेस बोलते हैं, कई डिफरेंट डिफरेंट बुक्स है, अलग अलग तरीके से बोला जाता है। कई इसको फोर्स कांस्टेंट कहते हैं, कई लोग इसको स्प्रिंग कांस्टेंट भी कहते हैं। बट इसका असली मतलब क्या है, मैं मतलब आपको समझाता हूं। पहले तो आपने इसके यूनिट्स को समझो। जो के का यूनिट है ना, वो आपका होता है न्यूटन पर मीटर। अगर मैं कहूं कि ये जो स्प्रिंग है, ये स्प्रिंग की जो वैल्यू है, के की वैल्यू है मान लो टेन न्यूटन पर मीटर, तो इसका मतलब क्या हुआ कि एक मीटर तक अगर मुझे स्प्रिंग को स्ट्रेच करना है तो मुझे दस न्यूटन लगेगा। अगर के की वैल्यू है आपकी मान लो हंड्रेड न्यूटन पर मीटर, इसका मतलब होगा कि एक मीटर स्ट्रेच करने के लिए मुझे हंड्रेड न्यूटन की फोर्स लगानी पड़ेगी। ऊपर कितना? सिर्फ टेन न्यूटन, नीचे कितना? हंड्रेड न्यूटन। आप खुद सोच के देखो, मेरे को स्ट्रेच तो सेम ही करना है, पर नीचे वाले में मुझे हंड्रेड न्यूटन लगानी पड़ रही है और ऊपर वाले में टेन न्यूटन लगानी पड़ रही है, तो आपके हिसाब से हार्डनेस या स्टिफनेस किसकी ज्यादा है? नीचे वाले की ज्यादा है ना। इसी वजह से हम के की वैल्यू मतलब हर एक स्प्रिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो अब आप देख सकते हो यहाँ पे जो फ्रीक्वेंसी है वो directly proportional to the root of K है। मतलब अगर सेम मास आपके पास है, डिफरेंट स्प्रिंग्स है विद डिफरेंट स्टिफनेस, तो जिसकी स्टिफनेस ज्यादा होगी उसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा, मतलब वो ज्यादा वाइब्रेट करेगा अबाउट इट्स मीन पोजीशन। और अगर आपके पास सेम स्प्रिंग है बट अगर मास डिफरेंट है, तो अगर मास ज्यादा होगा तो फ्रीक्वेंसी आपकी कम होगी, मतलब जिसका मास ज्यादा होगा वो आपका क्या करेगा, उसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा होने का मतलब क्या होगा कि वो तेज वाइब्रेट आपका करेगा, मतलब ज्यादा नंबर ऑफ वाइब्रेशन प्रोड्यूस करेगा एक सेकंड के अंदर। I hope आपको ये बात समझ में आ गई होगी। चलिए अब हम अपना नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। अब नेक्स्ट एग्जांपल है हमारे ट्यूनिंग फोर्क की। देखिए क्या है कि मेरे पास मान लो एक ट्यूनिंग फोर्क है, इसको आप रबर पैड के ऊपर एक बार स्टक करो एंड स्टक करने के बाद आपको दिखेगा कि एक्चुअली आपका ट्यूनिंग फोर्क वाइब्रेट करने लग जाता है अबाउट इट्स मीन पोजीशन, जैसे आपको यहाँ पे दिख रहा है। अगर आप ध्यान से देख सकते हो तो इस कंडीशन में वो क्या बना रहा है, कंप्रेशन रेयरफैक्शन, कंप्रेशन रेयरफैक्शन। इसका मतलब वो बनाता है हमेशा एक लॉन्गिट्यूडनल वेव, ठीक है। और हर एक ट्यूनिंग फोर्क की अपनी एक सिंगल फ्रीक्वेंसी होती है। मतलब क्या होता है ना, जैसे मान लो मेरा पियानो है, पियानो में कई सारे अगर कीज को मैं स्टक करता हूं तो हर स्ट्रिंग से अलग फ्रीक्वेंसी की साउंड प्रोड्यूस होती है और वो जब एक दूसरे पे ओवरलैप करती है तो उससे मुझे एक नया जो साउंड है वो वो सुनाई देता है। जैसे कि म्यूजिक जो हम प्रोड्यूस करते हैं वो एक्चुअली ओवरलैपिंग होती है कई सारे फ्रीक्वेंसीज की। यहां पर सिर्फ एक ही टाइप की फ्रीक्वेंसी आपको सुनाई देती है, तो इसलिए इसको कहा जाता है प्योर नोट। प्योर नोट मतलब एक ही टाइप ऑफ फ्रीक्वेंसी, ठीक है। अच्छा, तो ये है आपका हमारा ट्यूनिंग फोर्क के बारे में। तो चलिए अब हम नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। इस एग्जांपल में हम बात करेंगे फ्लूट के बारे में या ऑर्गन पाइप के बारे में या क्लोज्ड एंड ऑर्गन पाइप के बारे में हम बात करेंगे। देखिए, ऑर्गन पाइप या फ्लूट या open organ pipe, I think better word है ओपन ऑर्गन पाइप या फ्लूट। ये फ्लूट जो है वो ओपन ऑर्गन पाइप का ही एक एग्जाम्पल है। इस कंडीशन में कभी आपने शायद ऑब्जर्व किया होगा कि इस फ्लूट में ऐसे कई होल्स बने हुए हैं। अगर आप देख सकते हो यहाँ पे क्या बने हैं, होल्स बने हुए हैं। तो एक्चुअली में क्या होता है कि जब हम हवा इसके थ्रू पास करते हैं ना, तो वो एक्चुअली इस फ्लूट से होते हुए इन होल से बाहर आता है, राइट। अब अगर आपने फ्लूट को कभी ऑब्जर्व किया होगा तो फ्लूट चलाते वक्त हम जो होल्स है ना इनको बंद करते हैं। अब होल्स को बंद करने से होता क्या है, होल्स को बंद करने से क्या होता है कि अगर मान लो मैंने ये वाला होल बंद किया तो अब हवा जो है वो ज्यादा लेंथ को कवर करेगी और वो यहां से निकलेगी। अगर मैंने इन दोनों को बंद कर दिया तो हवा और फर्दर आगे जाएगी, फिर यहां से निकलेगा। अगर मैंने तीनों को बंद किया तो हवा और आगे जाएगी और यहां से निकलने लग जाएगा। तो कहने का मतलब क्या है, आपने ये चीज ऑब्जर्व की होगी, पक्का ऑब्जर्व की होगी कि जब हम इनके होल्स को बंद करते हैं तो हमें अलग-अलग फ्रीक्वेंसी ऑफ साउंड सुनाई देती है। हमने इस चीज को ऑब्जर्व किया है और हमने ये फाइंड किया कि एक फ्लूइड के केस के अंदर जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी होती है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है length of the air column के। मतलब एयर कॉलम जितना ज्यादा होगा ना, उतनी स्मॉल फ्रीक्वेंसी ऑफ साउंड आपको सुनाई देती है। मतलब ये कि अगर मैंने ये सारे होल्स मान लो यहां से बंद कर दिए, होल्स मैंने बंद कर दिए, अब जो हवा यहां से निकलेगी, ये एक केस हो गया। अब मैंने क्या किया, पीछे वाले सारे बंद कर दिए, अब जो हवा यहां से निकलेगी इसकी फ्रीक्वेंसी और इसकी फ्रीक्वेंसी में आप आराम से डिस्टिंग्विश कर सकते हो। इसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगी, इसकी फ्रीक्वेंसी क्या होगी, कम, क्योंकि लेंथ ज्यादा फ्रीक्वेंसी कम, लेंथ कम फ्रीक्वेंसी ज्यादा। अब ये जो पिक्चर मैंने आपको दिखाई है ना, एक्चुअली में ये चीज पढ़ाई जाती है इलेवेंथ क्लास के अंदर। अब प्रॉब्लम ये है कि आपकी बुक के अंदर ना इसकी जो फ्रीक्वेंसी की रेशियो है वो दिखाई गई है, इसलिए मुझे आपको ये थोड़ा सा बताना पड़ रहा है, तो प्लीज थोड़ा समझने की कोशिश करना।
अगर आप इस पर्टिकुलर चीज को ध्यान से देखें, दोनों एंड से क्या है, ये ओपन है, दोनों एंड से क्या है, ओपन है। यहाँ पे एक वर्ड लिखा है नोड और लिखा है एंटी नोड। नोड हमेशा उस पर्टिकुलर रीजन को कहा जाता है जहाँ पर डिस्प्लेसमेंट ऑफ पार्टिकल जीरो होती है, जीरो, और जहाँ पे पार्टिकल की डिस्प्लेसमेंट सबसे ज्यादा होती है उसको एंटी नोड कहा जाता है। पहले तो ये समझो। अब सबसे पहला जो वेव एक पर्टिकुलर ओपन ऑर्गन पाइप में जो क्रिएट हो सकता है वो ये होता है। इससे मतलब इससे कम, अ, फ्रीक्वेंसी वाली वेव आप इसमें बना ही नहीं सकते। द रीजन इज दैट कि जो ओपन एंड होता है ना, वहाँ पर हमेशा हमारा एंटी नोड बनता है। तो ये मेरी सबसे पहली, अ, वेव है जो हम यहाँ पर क्रिएट करते हैं, ठीक है। सबसे पहली वेव, इससे छोटी वेव आप इसमें बना ही नहीं सकते, ठीक है। तो इसकी लेंथ क्या है, लैम्डा बाय टू। आप बोलेंगे लैम्डा बाय टू सर कैसे हो गया? देखिए सिंपल सी बात है, आपकी जो वेव है वो कुछ इस तरह से दिखाई देती है, राइट। ये ऐसे दिखाई देती है ना वेव। इसके पूरी लेंथ को वेवलेंथ कहा जाता है, इसके आधे को लैम्डा बाय टू कहा जाता है, यही होता है। और इन दोनों के बीच में मतलब इतनी लेंथ को लैम्डा बाय फोर कहा जाता है। तो अगर आप थोड़ा ध्यान से देखें तो हम यहाँ पे बात कर रहे हैं इसकी, ये वाली लेंथ की बात कर रहे हैं। तो lambda by four plus lambda by four बन जाएगा लैम्डा बाय टू। तो बेसिकली जो लेंथ आप देख रहे हो ये लैम्डा बाय टू है। उसके हिसाब से जो फ्रीक्वेंसी है वो आपकी ये आती है। अब आप बोलेंगे सर ये क्या है, कहाँ से आ रहा है, सर क्या बता रहे हो? मैं आपको बड़ा सिंपल बताऊँगा। आपने पढ़ा था ना कि स्पीड आपकी फ्रीक्वेंसी इनटू वेवलेंथ के बराबर होता है, ये तो पढ़ा था आपने, ऐसा तो नहीं कह सकते नहीं पढ़ा। अच्छा, फ्रीक्वेंसी क्या होती है, स्पीड डिवाइड बाय वेवलेंथ, और यहाँ से वेवलेंथ फाइंड करोगे तो आपका ट्वाइस ऑफ एल आएगा, वो ट्वाइस ऑफ एल यहाँ डाल दीजिए, आपका फॉर्मूला तैयार है। तो ये फॉर्मूला यहाँ से आया, क्लियर। अगला नेक्स्ट जो वेव बनेगी ना वो कुछ इस तरह से दिखाई देती है। अब ये पूरी लेंथ के अंदर हमें कंप्लीट वेवलेंथ दिखाई दे रही है। आप कैसे, लैम्डा बाय फोर, यहाँ तक लैम्डा बाय फोर है, lambda by four, lambda by four, lambda by four, total कितना हो गया लैम्डा। अगर मैं लैम्डा डालूं तो we by L आएगा आपके पास यहाँ पे, और ये इसका डबल है इसलिए डबल ऑफ एफ वन लिखा हुआ है, देख रहे हो, डबल ऑफ एफ वन। ये we by two L है, ये we by L है, तो मतलब ये एफ टू इसका डबल है, तो टू एल लिख दिया। जो थर्ड बनता है बेटा, थर्ड वेव जो बनेगी वो इस तरह से दिखाई देगी। आप देख रहे हो एंड्स हमेशा एंटी नोड्स के बनेंगे, बट हर एक केस में नोड बढ़ता जा रहा है। पहले में एक नोड था, अगले में दो नोड आए, अगले में तीन नोड आए, तो ठीक है, इस तरह से हार्मोनिक्स बनते हैं बेटा। First harmonic, second harmonic, third harmonic, इनके नाम है। हार्मोनिक जो बोला जाता है ना वो एक्चुअली में जो पहली फ्रीक्वेंसी के कितने टाइम्स है वो उसके हिसाब से बोला जाता है। जैसे ये डबल है ना इससे, तो ये सेकंड हार्मोनिक है। ये देख रहे हो तीन गुना है मेरे पहले वाले फ्रीक्वेंसी के, तो इसको थर्ड हार्मोनिक कहते हैं। इस तरह से बेटा इसको कहा जाता है, ठीक है। अच्छा, तो अगले केस में three by two of lambda है बेटा, तो उसमें वैल्यू पुट करें तो थ्री टाइम्स है मेरे पहले वाले फ्रीक्वेंसी के। तो अगर इन फ्रीक्वेंसीज के रेशियो निकालते तो answer one is to two is to three हमारे पास आती है।
अब हम बात कर लेते हैं क्लोज्ड एंड की। जो ये क्लोज्ड एंड है आपका, इस क्लोज्ड एंड में अगर आप ध्यान से देखें तो एक एंड आपका बंद है। देखिए सबसे बेस्ट तरीका होता है, स्पीकर आपके पास है तो कुछ नहीं करना आपने, इसमें साउंड प्रोड्यूस होगा, ये पिस्टन लगा हुआ है, पिस्टन को आगे और पीछे करते जाओ, आपको डिफरेंट फ्रीक्वेंसी ऑफ साउंड अपने आप सुनाई देनी शुरू हो जाएगी। अब इसमें केसेस बनाए गए हैं तीन, ये तीन केसेस आपको दिखाई दे रहे होंगे, ध्यान से देखना बेटा। सबसे पहला देखो, आप देख रहे हो ना बेटा, ये वेव कैसे बन पा रहा है, देखो वेव कैसे बन पा रहा है, वेव कैसे बन पा रहा है आपका, लेंथ के हिसाब से डिपेंड करता है। तो अगर आपकी जो लेंथ है, फिर से लैम्डा, ये क्या है आपका लैम्डा बाय फोर है, लेकिन समझने वाली बात क्या है बेटा इस केस में, समझने वाली बात ये है कि यहाँ पे आपका एंटी नोड है, यहाँ पे क्या है नोड। जो क्लोज्ड वाला हिस्सा होता है वहां पे हमेशा नोड बनता है, और जो ओपन वाला हिस्सा होता है यहाँ पे हमेशा एंटी नोड बनता है। ज्यादा इसमें फोकस करने की जरूरत नहीं है, मैंने आपको इसलिए बता दिया क्योंकि आपकी बुक में था, अदरवाइज मैं इलेवेंथ में ये पढ़ाता हूँ, तो वहां से थोड़ा सा मैंने टॉपिक उठा लिया ताकि आपको थोड़ा क्लियर कर सकूं ये फ्रीक्वेंसीज आई कहाँ से, क्योंकि मैंने देखा मैक्सिमम बच्चों को ये कंफ्यूजन रहती है, सर ये one is to three is to five, ये one is to two is to three, ये है क्या, तो इसलिए मैंने बताया। ठीक है, अब ध्यान से समझना प्लीज। तो इसके हिसाब से हमारी फ्रीक्वेंसी आ गई वी बाई फोर एल। ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं, आपको पता है कैसे करना है आपने, स्पीड अपॉन वेवलेंथ मैंने किया, आंसर आ गया। अगले केस में अब मुझे यहाँ पे क्या रखना है, नोड ही रखना है, और यहाँ पे क्या रखना है, मुझे एंटी नोड रखना है। और मुझे अब क्योंकि पहले केस में इन दोनों के बीच में कोई नोड नहीं था, अब नेक्स्ट में एक नोड आएगा, उसके अगले में दो नोड आएंगे, उसके अगले में तीन नोड आएंगे, तो इस तरह से मुझे वेव्स को प्रिपेयर करना पड़ता है। तो अगले केस में देखोगे तो अब यहाँ पे lambda three, three by four lambda three आपके पास आता है। कैसे देखिए, लैम्डा बाय फोर, देखो lambda by four, lambda by four, lambda by four, तो कितना क्या हो गया, थ्री लैम्डा बाय फोर हुआ ना। उसके हिसाब से जो फ्रीक्वेंसी आती है वो आती है थ्री बाई फोर एल, जो कि इसका तीन गुना होता है। तो देखिए जैसे मैंने आपको कहा था कि ये जो हार्मोनिक्स हैं वो किस तरह से नाम हम उनको देते हैं, वो डिपेंड करता है कि वो मेरे फर्स्ट हार्मोनिक के कितने टाइम्स है, फर्स्ट हार्मोनिक की फ्रीक्वेंसी के कितने टाइम्स है। तो आपने थर्ड हार्मोनिक में देखा तो ये मेरे फर्स्ट हार्मोनिक के तीन गुना है, क्योंकि वो मेरे तीन गुना है इसलिए यहाँ पे three times of F one लिखा गया और इसको थर्ड हार्मोनिक कहा गया। अगर मैं उसके नेक्स्ट सिचुएशन देखूंगा तो वो फाइव टाइम्स बनता है, तो इसमें सेकंड और सेकंड हार्मोनिक और फोर्थ हार्मोनिक वाले इवन हार्मोनिक्स होते ही नहीं है, इसमें सारे ओड हार्मोनिक्स होते हैं। इसलिए जब भी हम इनकी फ्रीक्वेंसीज निकालते हैं तो ratio one is to three is to five आती है। तो एक्चुअली में उसके बिहेवियर के हिसाब से बेटा ये जो फ्रीक्वेंसीज है हम इसको स्टडी करते हैं। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा कि क्लोज्ड एंड ओपन एंड उनकी फ्रीक्वेंसी की रेशियो क्या होती है। ठीक है जी, आगे देखते हैं। फिर हमारे पास आता है बेटा कि गिटार हो गया, सितार हो गया, वायलिन हो गया, इनकी स्ट्रिंग्स को अगर मैं प्लक करता हूं, जैसे यहाँ पे देखो, वो देखो प्लक हो रहा है, प्लक करेंगे तो क्या हो रही है, वेव्स अलग अलग टाइप की बन रही है। देखो अगर आप बड़े ध्यान से देखो आपको चीज ऑब्जर्व होगी, पक्का ऑब्जर्व होगी कि जो पतली वाली वायर है ना उसमें ज्यादा तेज वाइब्रेशन हो रही है, और जो जो थिक वाली वायर है उसमें कम वाइब्रेशन हो रही है। इन स्ट्रिंग्स की जो फ्रीक्वेंसी है वो आपकी चार फैक्टर पे डिपेंड करती है। पहला लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग में, लेंथ ज्यादा फ्रीक्वेंसी कम।
दूसरा, ये डिपेंड करती है रेडियस पे। आप खुद ध्यान से देख सकते हो इसकी थिकनेस ज्यादा है, इसकी थिकनेस कम है, थिकनेस ज्यादा है, थिकनेस कम है, तो जिसकी थिकनेस आपकी क्या आ रही है बेटा, ज्यादा आ रही है, ऑटोमेटिकली बेटा क्या है उसकी फ्रीक्वेंसी क्या कम है, और जिसकी थिकनेस कम है उसकी फ्रीक्वेंसी क्या ऑटोमेटिकली ज्यादा है आपकी। तीसरा, टेंशन इन द स्ट्रिंग में आप जो लोग गिटार चलाते होंगे या किसी को चलाते हुए देखा होगा, आपने देखा होगा कि बेटा उनको ऊपर से ना नोब को टाइट करके या लूज करके इसकी फ्रीक्वेंसी को वो सेट करते हैं, क्योंकि उसको स्क्रू को टाइट या लूज करके हम स्ट्रिंग की जो टेंशन है उसको हम चेंज करते हैं। और fourth one, the density, density of the string. So density में अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखो बेटा कि जिसकी डेंसिटी ज्यादा होगी फ्रीक्वेंसी उसकी उतनी ही कम हो जाती है। हाँ, एक बात और बताया तो बेटा, ये आपका एरिया है, ये आपकी डेंसिटी है। अगर इनके प्रोडक्ट को देखूं, अगर इनके यूनिट्स डालकर इनके प्रोडक्ट को देखूं तो बेटा ये एक्चुअली में ना मास पर यूनिट लेंथ को रिप्रेजेंट करता है, मास पर यूनिट लेंथ को रिप्रेजेंट करता है। मतलब ये कि मेरे पास स्ट्रिंग है, मान लो एक मीटर की स्ट्रिंग है, मैंने वेइंग मशीन में स्ट्रिंग को रखा और उसका मास ले लिया, दोनों को डिवाइड किया, तो उसको कहते हैं मास पर यूनिट लेंथ। बस ये इसका मतलब होता है। आई होप आपको ये पूरा जो फैक्टर है बेटा ये समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम चलते हैं अपने लास्ट एग्जाम्पल की तरफ। अब जहां तक इसकी बात है, मैंने आपको ऑलरेडी गिटार के बारे में तो बता दिया। गिटार में हमने क्या देखा कि जब आप उसको प्लग करते हो उसमें वाइब्रेशन प्रोड्यूस होती है। अब बस उसी के रिलेटेड ये आपको दिया गया है। अब देखो इस कंडीशन में क्या है कि मेरी जो स्ट्रिंग है उसको टाई किया हुआ है, डिपेंडिंग अपॉन आप उसको कहां से प्लग करते हो आपको डिफरेंट डिफरेंट वाइब्रेशंस आपको मिलती हैं। ठीक है, अब देखिए क्योंकि ये दोनों जगह से एंड से टाई है, ये पार्टिकल जो है वो, ये जो पार्टिकल कहूंगा या ये जो पॉइंट है ये कभी भी डिस्प्लेस नहीं होगा, तो यहाँ पे आपका नोड बनेगा। बीच में ये जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है उसको हम एंटी नोड कहेंगे। उसी तरह अगर आप नेक्स्ट पे आ जाते हो तो अब इसका जो नेक्स्ट वेव होगा उसमें एक नोड आएगा, उसके नेक्स्ट वेव में आपके दो नोड्स आएंगे, उसके नेक्स्ट में थ्री नोड्स आएंगे। इस तरह से हम इसको ऑपरेट करते हैं। अब अगर मैं उसको सेंटर से प्लग करता हूं तो ये इस तरह की वेव दिखाई देती है, इसकी फ्रीक्वेंसी हम मान लेते हैं एफ है। अगर मैं हाफ के हाफ, हाफ का हाफ मतलब क्या होता है, ये इसका हाफ हो गया और ये एंड है इन दोनों के बीच में, तो ये हो गया हाफ का हाफ। तो उस कंडीशन में मुझे इस तरह की वेव दिखाई देती है, इसकी फ्रीक्वेंसी पहले वाले से डबल होती है। तो अगर मैं इनकी फ्रीक्वेंसी निकालूं, इनकी रेशियो निकालूं तो one is to two is to three is to four is to five, इस तरह से आपको हर एक हार्मोनिक वाली जो वेव है वो आपको यहां से मिल जाती है। आई होप आपको ये जो एग्जाम्पल्स है ये समझ में आ गए होंगे। तो चलिए अब हमने एग्जाम्पल स्टडी कर लिया है, अब हम इन सबको समअप कर देते हैं। तो देखिए नेचर ऑफ फ्री वाइब्रेशन, हमने ये पढ़ लिया कि देखिए अगर वैक्यूम हो तो उस कंडीशन में जब हम किसी भी बॉडी को स्टक करते हैं तो उसके साथ एक वाइब्रेशन प्रोड्यूस होती है और वो उसकी Natural Vibration तभी कहलाएंगे अगर उसके एम्पलीट्यूड में कोई भी डिक्रीज नहीं आ रहा विद रिस्पेक्ट टू टाइम। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो इस कंडीशन में ये जो आप, अ, यहाँ देख रहे हो बेटा, ये इसका मैक्सिमम क्या है, डिस्प्लेसमेंट है, इसको हमने एम्पलीट्यूड का नाम दिया, ऊपर जितना नीचे ही उतना। एंड आप देख सकते हो टाइम के साथ ये बिल्कुल भी डिक्रीज नहीं हो रहा, बिल्कुल भी डिक्रीज नहीं हो रहा। तो ये जो है ये आपकी फ्री वाइब्रेशन कहलाई जाएगी। और हाँ, ये एक आइडियल कंडीशन है, ये सिर्फ वैक्यूम में पॉसिबल है। और यहाँ लिखा है बेटा, since it is impossible to have vacuum, it is very difficult to realise such vibration in practice. आप एक्चुअल प्रैक्टिस के अंदर इसको मेंटेन करना बहुत ही मुश्किल होता है, ठीक है। तो, अ, इन जनरल हमें देखेंगे तो एम्पलीट्यूड डिक्रीज करेगा, इसके बारे में हम अपने नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। I hope आपको फ्री वाइब्रेशन उसके ये जो एग्जांपल्स हैं ये समझ में आ गए होंगे, ठीक है। तो आज के लेक्चर के अंदर हमने स्टडी किया फ्री वाइब्रेशंस के बारे में और साथ ही साथ उसके रिलेटेड जो एग्जांपल्स हैं हमने उसको भी स्टडी किया। I hope आपको ये सारा जो टॉपिक है ये समझ में आ गया होगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो please like it, share it and subscribe it. आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.